आप देख रहे हैं पी न्यूज़ उत्तर प्रदेश खबरों का बादशाह।
क्या हो रहा है इस दुनिया में? चारों ओर पाप, अत्याचार बढ़ते ही चले जा रहे हैं और दिन ब दिन मानवता को मारा जा रहा है। जहाँ एक तरफ पाल घर की घटना को बीते चंद दिन ही हुए थे, वहीं दूसरी तरफ उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर में फिर से एक घटना दोहराई गई। दो संतों की फिर से निर्मम हत्या कर दी गई। क्या ये समाज संतों को मार करके कभी खुश रह सकता है? क्या ये धरती प्रसन्न रह सकती है? आज ही नहीं बल्कि पहले भी ऐसी कितनी घटनाएँ घटी जिनमें संतों को मार दिया गया, लेकिन शायद वो घटना उस समय मीडिया में नहीं आ पाई और वो दब गई। लेकिन अब ये घटनाएँ फिर से हमको देखने को मिल रही हैं। चारों ओर जहाँ भारत देश को संतों के सम्मान के लिए जाना जाता है, जो देश धर्म के लिए जाना जाता है, उसी देश में संतों की मार मार करके ऐसी निर्मम हत्या कर दी जाए, ये देश भला सुख शांति कैसे प्राप्त कर सकता है? ये धरती रोती होगी जब संतों को इस तरह मरता हुआ देखती है। मेरा निवेदन है सत्ता पर बैठे हुए इन लोगों से, दो घटनाएँ तुरंत अभी की अभी हमें देखने को मिली हैं और अब भी अगर उन पापियों को जो ये कृत्य कर रहे हैं उनको दंड नहीं दिया गया तो ये घटना आगे भी होती रहेंगी। आज हमें सत्ता पर विश्वास है, हमें प्रशासन पर विश्वास है, लेकिन पालघर में भी प्रशासन खड़ा रहा, कुछ नहीं हुआ। यहाँ तक कि दोषियों को भी जो सख्त सजा मिलनी चाहिए, जो कार्रवाई उन पर होनी चाहिए, उसका भी अभी तक कोई परिणाम नहीं आया। और अब ये दूसरी घटना, मंदिर में जाकर के तल अस्त्रों से, तलवारों से उन पर प्रहार किया गया। ये बहुत ही गंभीर विषय है, इस पर सत्ता को अवश्य जल्द से जल्द कोई निर्णय लेना चाहिए। मेरा निवेदन है, मेरी आवाज़ अगर उन सत्ता पर बैठे हुए लोगों तक पहुंचे, महाराष्ट्र में जो अभी सत्ता संभाल रहे हैं, उत्तर प्रदेश में माननीय श्री योगी जी जो संतों के सम्मान के लिए जाने जाते हैं, वो जल्द से जल्द इन अपराधों को आगे बढ़ने से रोकें और दोषियों पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई करके उनको दंड, उनको सजा दी जाए। जय श्री राधे।